भाई फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर 2021 और भगवान करे इस साल आप जो चाहते हैं वो आपको मिल जाए। और जो भसड़ मची है भाई 2020 में, वो सभी को हम पीछे छोड़ देते हैं। भगवान करे उसको हम भूल जाएँ और वो सब पीछे छूट जाए और लाइफ में हम आगे बढ़ते रहें। आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ वो सभी चीज़ें जो कि आपको लाइफ में तो आगे लेकर जाएँगी ही जाएँगी, बल्कि जो आपकी रिलेशनशिप्स है ना, इनमें भी आपको बहुत आगे लेकर जाएँगी। अगर आप अभी तक सिंगल थे, आपको कोई मिला नहीं था, लाइफ में एकदम बर्बादी छा गई थी, वैसे तो सिंगल रिलेशनशिप क्या बोलें, साल ही ऐसा रहा कि सब कुछ छूट गया, लेकिन अगर आप रिलेशनशिप के लिए परेशान रहे हैं, आप भी सिंगल रहे हैं अभी तक लाइफ में, और अगर आप यही चीज़ें करते रहेंगे, यही गलतियाँ करते रहेंगे और जो चीज़ें मैं आपको करने के लिए कह रहा हूँ वो चीज़ें नहीं करेंगे ना भाई, तो 2021 में भी आप सिंगल रह जाएँगे। कौन कौन सी चीज़ें बस अप्लाई करना है और सुनना है, करके दिखाना है और देखना फिर आपको कैसे गर्लफ्रेंड बन जाती है, कौन कौन सी हरकतें नहीं करनी है और कौन कौन सी हरकतें करनी है। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली गलती आपको जो नहीं करनी, लास्ट पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। Point number three, never loving at first sight. हमारी सबसे बड़ी गलती क्या होती है कि हम किसी भी इंसान को पहली बार देखते हैं और उससे सच्चा प्यार कर लेते हैं। देखो, प्यार करने में कोई बुराई नहीं है, प्यार करो, आपस में प्यार करो, दोस्ती रखो, खुश रहो, लेकिन यार ये चीज़ गलत होती है कि किसी भी इंसान को देखकर आपको जो प्यार हो जाता है और किसी एक इंसान के साथ होता हो तो चलो हम मान लें, मान लेते हैं कि भैया हमने दो चार महीने में इतनी सारी लड़कियां देखी और एक लड़की को देख के हमें लगा कि भाई प्यार हो गया, बस इसके लिए तो मैं फिसल गया, यही है वो इंसान जो कि मेरे को ज़िंदगी भर खुश रखेगा। चलो ये चीज़ हम मान लेते हैं, लेकिन हर दूसरी लड़की को देख के तुम्हें सच्चा प्यार हो जा रहा है तो ये चीज़ सही नहीं है ना भाई। तो कहीं ना कहीं आप अपने आप को परेशानी में डाल रहे हो जब आप ये कहते हो कि मेरे को उस इंसान से सच्चा प्यार हो गया। तो आपको जो ये सच्चा प्यार वाला नाटक है ना, इसको करने से बचना है। अगर आप ये चीज़ करने से बचते हो तो आप देखोगे कि आप बहुत आगे जाते हो। कभी भी किसी से सच्चा प्यार मत करो। नॉर्मल एक स्टेप बाय स्टेप मेथड होता है, उसको आगे बढ़ने दो। अगर आप किसी को गर्लफ्रेंड बना रहे हो तो उससे पहले आपको उससे फ्रेंडशिप रखनी पड़ेगी। पहले फ्रेंड बनाओगे तभी तो गर्लफ्रेंड बनाओगे ना मेरे भाई। डायरेक्ट अगर ट्वेल्थ पास करने की कोशिश करोगे नाइन टेंथ पढ़े बिना तो फेल ही हो जाओगे ना। हाँ, थोड़ा बहुत हो सकता है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चे हों जो निकाल दें, लेकिन हम और आपके बस की बात नहीं है भैया। तो पहले धीरे धीरे पढ़ते हैं, धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं, स्टेप बाय स्टेप मेथड्स आगे चलते हैं और उसके बाद गर्लफ्रेंड भी बनेगी और you know wife भी बन जाएगी, कुछ पता नहीं है लाइफ का, है ना। तो अपने आप कुछ ऐसा मत करने की कोशिश करो जो कि आपको मुश्किलों में डाल दे। किसी से प्यार करने की ज़रूरत नहीं है, फ्रेंडशिप रखो, नॉर्मल रखो, ठीक है। गर्लफ्रेंड बनाना ना बनाना वो आगे की देख लेंगे यार, वो आगे की सोच होती है। कभी भी ये प्री डिफाइंड नहीं होता है ना। अगर आप प्री माइंड से चलोगे कि मेरे को एक गर्लफ्रेंड बनानी ही बनानी है, इस लड़की को गर्लफ्रेंड बनाना है, तो आप अपनी औकात को नीचे कर देते हो और फिर ये दिखाते हो कि अब मैं इस इंसान को पाने के लिए कुछ भी हरकतें करने के लिए तैयार हूँ। वो इंसान इसी चीज़ का फ़ायदा उठाता है, आपको नीचे you know झुकाता है, उसके बाद क्या करता है वो आपको अच्छे से पता ही है। तो क्यों किसी का इतना ज़्यादा ओवर वैल्यूएशन करना, जिसकी जितनी औकात है उसको उतनी ही औकात में रहने देते हैं। और जैसे ही आपको कोई इंसान अच्छा दिखता है तो नॉर्मली उससे फ्रेंडशिप करो। और सबसे अच्छी बात यह होती है कि आपको ना पहली बार में हर एक इंसान अच्छा ही दिखता है। क्यों? क्योंकि हम बाहर से उसको देख रहे होते हैं। और बहुत बार मैंने ये देखा है कि जो इंसान जितना ज़्यादा बाहर से अच्छा दिखता है ना, अंदर से वो इतना ही ज़्यादा खोखला होता है ना।
कुछ एक दो एग्जाम्पल्स होंगे, आप बोलोगे नहीं भाई ये बाहर से भी अच्छा है, अंदर से भी अच्छा है, वो बात आपकी अच्छी है। लेकिन इसके पीछे एक रीज़न पता है क्या जो मैंने देखा है, अगेन ये मेरा माइंड, ये मैं कहता हूँ, ठीक है, कोई ये फैक्ट नहीं है। ऐसा मुझे इसलिए लगता है क्योंकि उस इंसान की ना आदत बिगड़ चुकी होती है। अगर मैं बहुत ज़्यादा हैंडसम हूँ ना तो किसी को इंप्रेस करने के लिए मेरे को अंदर से अपने आप को अच्छा बनाना ज़रूरी नहीं है, मैं बाहर से ही लोगों को इंप्रेस कर ले रहा हूँ, तो उससे क्या होता है मेरी आदत बिगड़ती जाती है। और अगर मैं अच्छा नहीं दिखता हूँ तो मुझे पता है कि यार लुक से तो वैसे भी कुछ नहीं होना, बात अच्छे से करनी पड़ेगी, अच्छे से ट्रीट करना पड़ेगा, बिहेवियर अच्छे से रखना पड़ेगा, तो कहीं ना कहीं मैं अपने आप को अंदर से तराश रहा हूँ। आई होप कि तुम कनेक्ट कर पा रहे हो। तो जिसको ज़रूरत ही नहीं पड़ रही है अपने आप को अंदर से तराशने की, वो अंदर से अपने आप को अच्छा बनाता ही नहीं है, क्योंकि वो बाहर से इतना ज़्यादा काबिल है कि वो लोगों को इंप्रेस कर ले रहा है। और जो बाहर से इतना अच्छा नहीं है कि लोगों को इंप्रेस कर पाए, वो अपने आप को अंदर से क्वालिटी वाइज you know अच्छा बनाता है। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं फैक्टर बन जाती है। तो अपन को क्या करना है, किसी को लुक पे जज नहीं करना है। कोई अच्छा दिख रहा है बहुत अच्छी बात है, लेकिन अपन उसके पीछे नहीं जाएंगे जो कि सिर्फ अच्छा दिख रहा है। भाई अंदर से अच्छे हो तो बात करो, और नहीं हो तो भैया टाटा और बाय बाय। सेकंड पॉइंट आपको याद रखना है कि it's okay to let her go. किसी इंसान को जाने के लिए आपको छोड़ने के लिए तैयार रहना पड़ेगा। अगर कोई लड़की बोल रही है कि नहीं मैं तुम्हें पसंद नहीं करती, तो उसको बोलो कोई दिक्कत ही नहीं है, बाय बाय, टेक केयर। आपको ये चीज़ कहना सीखना पड़ेगा। अगर आप लड़की को नहीं छोड़ सकते तो कोई भी दुनिया की लड़की आपकी गर्लफ्रेंड बनने को तैयार नहीं होगी। हो सकता है वो आपकी गर्लफ्रेंड बन जाए, लेकिन वो आपको ऐसा मज़ा चखाएगी, ऐसा आपके पिछवाड़े में लात मारेगी ना कि आपको मज़ा आ जाएगा। उसके बाद आप कहोगे कि भाई अर्पित जो तो कह रहा था एकदम मस्त, एकदम मज़ेदार बात कह रहा था। तो किसी भी लड़की को छोड़ने के लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा, चाहे वो लाइफ में कोई सी भी चीज़ है, आपको छोड़ने के लिए रेडी रहना पड़ेगा। अगर आप चीज़ें को छोड़ नहीं सकते हो तो आप लाइफ में अपने आप को आगे बढ़ते हुए नहीं देख सकते हो। तो किसी भी इंसान के पीछे पड़ो, ठीक है, अच्छी बात है, अच्छा लग गया है तो ऑब्वियसली गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बनाने के लिए पीछे पड़ोगे, लेकिन उसके बाद अगर आपको लगता है कि नहीं वो इंसान मेरे लायक नहीं है और मेरे को ज़्यादा ही नाच नचा रहा है, तो उसको बोलो भैया टाटा बाय बाय, देखो ऐसा है कि मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट तुमसे हाई है और तुम मिलो ना मिलो मुझे पता नहीं, लेकिन मेरी self respect at the end of the day रहनी चाहिए। तो आ रही हो तो ठीक है, अच्छी बात है, नहीं आ रही तो टाटा बाय बाय। और इससे आप देखोगे कि लोग आपके पास और अट्रैक्ट होने लग जाते हैं, क्योंकि लोग उनसे ज़्यादा अट्रैक्ट फील करते हैं जो कि उनको पाना नहीं चाहते। अगर कोई इंसान आपको ये दिखाएगा कि वो आपको नहीं चाहता तो आप थोड़े ज़्यादा पागल होगे उसके लिए, और अगर वो इंसान ये दिखाएगा कि वो आपको चाहता है, आपको लाइक करता है, तो आपका जो भाव है ना वो थोड़ा बढ़ जाएगा और आप अपने आप को ना बहुत अच्छा समझने लग जाओगे, बड़ा समझने लग जाओगे, महान समझने लग जाओगे और आप उसको भाव नहीं दोगे। तो लेट देम अर्न यू, है ना, उनको कोशिश करने दो, उनको थोड़ी मेहनत करने दो आपको हासिल करने के लिए। अगर आप ऐसे ही सबके पीछे भागते रहोगे, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को नीचे दबाते रहोगे, तो मैं सच बता रहा हूँ, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड मिले ना मिले ये तो पता नहीं, फ्रेंडशिप को भी लूज लूज़ कर दोगे और लास्ट में क्या होगा कि आप अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को भी लूज़ कर दोगे, खोखले बन जाओगे बाहर से और अंदर से एकदम टूट चुके होगे। आई होप तुम्हारे साथ यही चीज़ें हो रही हैं, क्योंकि अभी तक क्या होता है कि हम लोगों को छोड़ना नहीं चाहते। हमें लगता है कि कोई इंसान अगर मेरी लाइफ में आ रहा है तो हमेशा ज़िंदगी भर तक के लिए मेरी लाइफ में रहे, मुझे छोड़ कर ना जाए, क्योंकि अगर वो इंसान मुझे छोड़ कर चला गया तो मैं तो भाई खो जाऊँगा, ख़त्म हो जाऊँगा, मर जाऊँगा, बर्बाद हो जाऊँगा। और ये लाइन तो पहले बंद कर दो यार कहना कि तुम्हारे बिना मैं मर जाऊँगा, तुम्हारे बिना मैं बर्बाद हो जाऊँगा। अगर आप ये चीज़ कहोगे तो ट्वेंटी ट्वेंटी नहीं, आगे भी 2031 तक भी आप ना सिंगल ही रहोगे, कुछ मिलना जुलना नहीं है। कल को शादी भी हो जाएगी ना, उसके बाद भी यही हाल होगा भाई, वो आपको परेशान करेगी। क्यों? क्योंकि आप उसको ओवर वैल्यूएट कर रहे हो, उसकी औकात से ज़्यादा उसको कुछ बता रहे हो कि तुम इतनी बड़ी चीज़ हो कि वो है नहीं। कोई इंसान भगवान लायक है तो भगवान भी मान लो, और अगर कोई नहीं है तो भैया क्यों उसको भगवान माना, उसको दिखाओ कि भैया तुम इतने बड़े नहीं हो, और अगर ज़्यादा उछलोगे तो हम तुमको छोड़ भी देंगे, और अगर ऐसे चलोगे लाइफ में तो आप देखोगे कि आप बहुत आगे जाओगे। और एट the last में तुम्हें एक पॉइंट बताना चाहूँगा जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सुन के जाना बहुत ज़रूरी है कि life comes first before any girl और एनी बॉय। किसी इंसान से पहले आपकी ज़िंदगी आती है, पहले ज़िंदगी को बना लो। हम चाहते तो हैं कि हम रिलेशनशिप में आ जाएं, मेरी एक बहुत ब्यूटीफुल सी हॉट सी गर्लफ्रेंड बन जाए कि ताकि मैं ब्लफ मार सकूं, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं है। अपनी लाइफ को ऐसा बना दो कि लड़कियां अपने आप तुम्हारे पीछे हैं, तुम्हें लड़कियों के पीछे जाने की ज़रूरत ना पड़े। लेकिन लोग इस चीज़ को फॉलो नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि यार मेहनत करना पड़ता है ना। देखो भाई, ऐसा है कि जब तक आप लाइफ में आगे नहीं बढ़ोगे तब तक आप यही कहते रह जाओगे कि कोई मुझसे प्यार नहीं करता, कोई मुझसे प्यार नहीं करता। देखो लड़कियों की बात नहीं कर रहा हूँ, जो इंसान होता है ना वो लोगों की सक्सेस के पीछे भागता है। मैं भी उस इंसान से दोस्ती करना चाहूँगा जो कि अपने लाइफ में बहुत आगे बढ़ चुका है, पैसे कमा चुका है। लड़का लड़की छोड़ दो, ठीक है, ये कहना बंद कर दो कि जो लड़कियाँ होती हैं पैसों के लिए पागल होती हैं। भैया जो ये इंसान ही है ना वो पैसे के पीछे ही पागल होता है, तो क्यों ना पैसा कमाया जाए। क्योंकि भैया जो इंसान होता है वो लुक्स के पीछे भी जाता है, लेकिन लुक्स तो अपने ऐसे ही हैं, अब अच्छे हैं ख़राब है भगवान जाने कैसे हैं, लेकिन भगवान ने जैसा बनाया वैसे ही बनाया है, उसको तो हम चेंज नहीं कर सकते ना। लेकिन पैसा कमा सकते हैं भैया, लाइफ में आगे ज़रूर बढ़ सकते हैं। मेहनत करो, पैसा कमाओ, 2021 में खूब मेहनत करो, खूब पैसा कमाओ। पैसा ही सक्सेस होती है, बुरा चाहे लगे ना लगे तुम्हें, पैसा कमाना ही पड़ेगा, वही सक्सेस होती है at the end of the day, ठीक है। तो अगर आप लाइफ में आगे बढ़ते हो, पैसा कमाते हो, लड़कियों को भी दिखता है, लड़कियां अपने आप तुम्हारे पीछे पड़ती हैं। और जब लड़कियां तुम्हारे पीछे पड़ जाएंगी, एक दो लड़कियां ना, उनको जब तुम रिजेक्ट कर दोगे तो तुम्हारे पास ऐसा कॉन्फिडेंस आएगा कि लाइफ में इतने आगे जाओगे कि फिर तो लड़कियां तुम्हारे पीछे आती रहेंगी और तुम उनको रिजेक्ट करते रहोगे। भैया करके देखना, पता लग जाएगा मैं क्या कह रहा हूँ। तो आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, आपकी सक्सेस या कोई लड़की? कमेंट सेक्शन में अभी तुरंत बता दो। और आज जो जो कमेंट आएगा सबको मैं लाइक करूंगा, पक्का करके देख लो भाई। अगर नहीं किया तो भाई जो तुम बोलोगे वैसा करेंगे। अगर उससे पहले आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल भी मत जाना।